नमस्कार, रिपोर्ट एक्सक्लूसिव में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मामला कर्ज माफी। राजस्थान में कर्ज माफी जो है बड़ा सवाल बन चुकी है। कर्ज माफी को लेकर सवाल काफ़ी आ रहे हैं और सवालों के जवाब जो है मांगे जा रहे हैं, क्योंकि किसान जो है असमंजस की स्थिति में है। सात, आठ और नौ तारीख को सहकारी समितियों के लोन माफ़ किए जा रहे हैं। उन कर्जा माफ़ी में भी उन काफ़ी कमेंट्स और काफ़ी सवाल जो आए थे वो यही आए थे, सर मेरा भी सहकारी बैंक से है लेकिन कोई मैसेज या संदेश या कॉल नहीं आई। अब ये बड़ा सवाल खड़ा होता है कि आखिर जो है कांग्रेस जो है कर्ज माफ़ी किसका करने जा रही है। अगर सहकारी समिति के समस्त जो कर्जदाई है उनके पास अगर मैसेज नहीं गए 30 नवंबर से पहले जिन्होंने लोन ले रखा है, तो कर्ज माफ़ी किसकी हो रही है। बीजेपी ने आज जेल भरो आंदोलन किया पूरे राजस्थान में, उसकी झलकियां रिपोर्ट एक्सक्लूसिव आपको दिखा चुका है। जेल भरो आंदोलन का लाइव नज़ारा जो है रिपोर्ट एक्सक्लूसिव ने दिखाया था। ये जेल भरो आंदोलन भी कांग्रेस के लिए ही किया गया था, क्योंकि कांग्रेस को बेरोजगारी भत्ता और किसान कर्ज माफी याद दिलाने के लिए किया गया था। ठीक कुछ समय पहले बीजेपी ने आंदोलन किया। आंदोलन के दौरान ये बातें कही गई भी अगर संपूर्ण कर्ज माफी और जो बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया गया तो बीजेपी जेल भरो आंदोलन करेगी, जिसका नज़ारा आज हमने देखा। बीजेपी आंदोलन कर चुकी है। आज जेल भरो आंदोलन था, काफ़ी तस्वीरें हमने आपको दिखाई। प्रदेश भर में बीजेपी ने कर्ज माफी और बेरोजगारी भत्ते के लिए गिरफ्तारियां दी। अब सवाल खड़ा ये होता है, किसान इसी बात को लेकर असमंजस में है भी सात आठ नौ को तो शिविर चल रहे हैं और शिविर में कहा जा रहा है भी किसानों की कर्ज माफी की जा रही है। बिल्कुल किसानों की कर्ज माफी हो रही है, लेकिन किन की हो रही है ये समझ से बाहर है। हालांकि कुछ आंकड़ा आया था हमारे पास, अगर बात करें एक ज़िले की, राजस्थान में एक ज़िला है हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ की बात करें तो काफ़ी करोड़ रुपए जो है वो कल की तारीख में माफ़ किए बताए जा रहे हैं और करीबन 169 या 189 करोड़ रुपए जो है पूरे हनुमानगढ़ में माफ़ किए जाने हैं। सवाल लाजमी उठता है, आरोप अभी भी लगाए जा रहे हैं, कर्ज माफी के शिविर भी लगे हुए हैं। कल भी हनुमानगढ़ में शिविर लगे हुए थे और आज भी राजस्थान में शिविर लगे हुए हैं। शिविरों में उन्हीं लोगों को बुलाया जा रहा है जो सहकारी समिति से लोन लेकर बैठे हैं। कहा जा सकता है को कोऑपरेटिव बैंक से जिन्होंने 30 नवंबर से पहले लोन लिया है उनको कर्ज माफी के दायरे में रखा गया है।
और उन्हें बुलाया गया है। लेकिन सवाल यही खड़ा होता है कि बाकी बैंकों का क्या होने जा रहा है। बीच में कांग्रेस ने एक इशारा किया था, कर्नाटक मॉडल जो है उसके तहत रिपोर्ट तैयार की जा रही है और कर्नाटक मॉडल के तहत जो है किसानों का कर्जा माफ़ किया जाएगा। अब कर्नाटक मॉडल भी एक बड़ा सवाल बना हुआ है। कर्नाटक मॉडल के तहत अगर माफ़ किया जाएगा तो भी किसान जो है, कौन से किसान इस कर्नाटक मॉडल के तहत आ पाएंगे, कौन से नहीं आ पाएंगे, ये भी बड़ा सवाल है। लेकिन हाँ, एक आयोग बनाने की तैयारी जो है वो कांग्रेस ज़रूर कर रही होगी, क्योंकि कांग्रेस ने 9 जनवरी को एक ऐलान किया था। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बताया गया था कि राजस्थान में एक ऐसा आयोग बनाया जाएगा जो किसानों से जुड़े हुए मुद्दों को सुलझाएगा। शायद वो आयोग की घोषणा कर्नाटक मॉडल लागू करने के लिए ही बनाई गई होगी। बाकी सबसे बड़ा सवाल यही है जो सवाल लगातार आ रहे हैं, आईसीआईसीआई बैंक से लेकर तमाम प्राइवेट जो बैंक हैं उन बैंकों का कर्जा माफ़ होगा या नहीं होगा, ये सवाल है। ये कहना आखिर जल्दबाजी होगी भी इन बैंकों का कर्जा माफ़ नहीं होगा, क्योंकि प्राइवेट बैंकों का कर्जा माफ़ नहीं किया जाएगा, ये कहना जल्दबाजी होगी। लेकिन हाँ, अगर छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश को देखा जाए तो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भी प्राइवेट बैंकों को साइड में रखा गया है। कहा जा सकता है भी प्राइवेट बैंकों का कर्ज माफ वहाँ नहीं किया गया, तो उसी का डर जो है राजस्थान के किसानों को सता रहा है। आज हम भी, आप पीछे का नज़ारा देख सकते हैं, हम भी खेतों में बैठे हैं और किसानों के बीच आए हुए हैं और किसानों की जो प्रमुख मांगे हैं जानने के लिए आए हुए हैं भी कर्ज माफ़ी से वो कितना संतुष्ट है। अब सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि कर्ज माफ़ी की तो जा रही है लेकिन किसान नाराज चल रहे हैं। आज जेल भरो आंदोलन किया गया क्योंकि किसान नाराज है। किसानों की कर्ज माफ़ी का जो वादा किया गया था, सभी किसानों के संपूर्ण कर्ज माफ़ी का जो वादा किया गया था वो नहीं निभाया गया। अब संपूर्ण कर्ज माफ़ी के बाद 2 लाख की बात की गई, वो भी अभी तक अमली जामा नहीं पहनाया गया। कांग्रेस पे सवाल उठाए जा रहे हैं और विपक्ष भी सवाल कर रहा है, विधानसभा में भी आवाज़ उठाई गई और अभी तो 2 दिन हो गए शिविर भी चल रहे हैं, लेकिन शिविर में भी किसान जो है असमंजस की स्थिति में है। कुछ किसानों के कमेंट्स आए थे कि सर हमारे माफ़ होंगे या नहीं होंगे।
उन किसानों को बताना चाहेंगे भी राजस्थान में अगर कर्ज माफी की बात की जाए तो वादा तो सभी का किया हुआ है, लेकिन जो जिस गति से कर्ज माफी जो की जा रही है उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कांग्रेस जो है अभी असमंजस की स्थिति में है। एक हमारे साथी ने कमेंट किया था, सर आपको जानकारियाँ जो है परफेक्ट होती है सर, और आप जानकारियाँ देते हैं उससे हमें काफ़ी लाभ होता है। तो उन सभी साथियों को हमारी तरफ से धन्यवाद जो रिपोर्ट एक्सक्लूसिव को लगातार फुल फॉलो कर रहे हैं। कर्ज माफ़ी को लेकर रिपोर्ट एक्सक्लूसिव शुरुआत दिन से ही किसानों के साथ खड़ा है और किसानों की आवाज़ बन रहा है। हर रोज़ खबरें चलाकर सरकार को जगाने का प्रयास किया जा रहा है, हर रोज़ खबरें चलाकर किसानों के दर्द को दिखाने का प्रयास किया जा रहा है। लेकिन सवाल वही उठता है, कर्ज माफ़ी कब और कैसे की जाएगी? अभी तक तो सहकारी बैंकों की भी कर्ज माफ़ी पूरी सामने नहीं आ पाई है, आंकड़े सामने नहीं आ पाएंगे। हालांकि 9 तारीख के बाद कुछ साफ हो पाएगा अभी पूरे प्रदेश में सहकारी समितियों के लोन कैसे माफ़ किए गए और कितने माफ़ किए गए। अभी तक तो आंकड़े आए हुए हैं, हालांकि कल के आंकड़े आए हुए हैं, पूरे प्रदेश के आंकड़े आए हैं, मीडिया में भी छपे हैं, लेकिन 9 तारीख के बाद ही असली हकीकत सामने आएगी भी कितने किसानों का कर्जा माफ़ किया गया है। इसी बीच बीजेपी ने भी अपना एक पोर्टल तैयार कर दिया है। पोर्टल में जो छः हज़ार रुपये जो पेंशन देने की बात की गई थी, उस पेंशन को अमली जामा पहना दिया गया है और बताया जा रहा है भी पोर्टल भी तैयार कर दिया गया है, जहां पे किसानों का डाटा पोर्टल माना जाता है, वो वहां पोर्टल पे उनका डाटा मिलेगा। बीजेपी और कांग्रेस में एक होड़ लगी है किसानों के वोट लेने का। ये क्यों हुई मैं आपको बताता हूँ। ये इसलिए हुए क्योंकि किसानों के नाम पर कांग्रेस ने कर्ज माफी का एक दाव खेला विधानसभा चुनाव में, और वो दाव इतना सक्सेसफुल रहा, मतलब कह सकते हैं ये दाव इतने सफलता के परचम लहराए कि तीन राज्यों में देखते ही देखते कांग्रेस की सरकार बना दी। तो जाहिर सी बात है, ऐसा सिर्फ अकेला मुद्दा किसानों के मुद्दे ने तीन राज्यों में कांग्रेस का हाथ फिर खड़ा कर दिया। तो बीजेपी को समझ में आ गया भी किसानों पे अगर राजनीति की जाए तो लोकसभा के चुनाव में बड़ी जीत हासिल की जा सकती है।
हालांकि ये चुनावी स्टंट ही कहा जाएगा। बीजेपी और कांग्रेस ने जिस प्रकार से किसानों के लिए योजनाएं लेकर आ रही है, हालांकि उनके लिए चुनावी स्टंट है, लेकिन किसानों के लिए काफ़ी दोहरी खुशी की बात है। अब तो बीजेपी और कांग्रेस दोनों मिलकर उनके लिए अच्छा सोच रहे हैं। बड़ी बहुत अच्छी बात है। लोकसभा चुनाव जो है किसानों के लिए बहुत अच्छे होकर आए हैं।
राहुल गांधी झूठा है, किसान बेवकूफ नहीं बनेगा। अरे किसान बेवकूफ नहीं बनेगा।
नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा।
अरे आज गिरफ्तारी हमने।